गटिहार के दो बच्चों के बैंक खाते में 15 सितंबर को 900 करोड रुपे से ज़ादा के ट्रांजक्शन का स्पाइस मनी और सौनो सूद से जुडाफ को लेकर में मीडिया की विस्तरिच रिपोर्ट के बाद कंपनी ने प्रेस रिलीज जारी कर अपना रुख इसपश्ट किया कंपनी ने कहा है कि उसने इस मामले को गंभीरता से लिया है और बैंकिंग पार्टनर को इसकी जानकारी दी गई है प्रेस रिलीज में कहा गया है प्रथम दृष्टिया ये लगता है कि सौफ़वेर में गडबड़ी के चलते अकाउंट बैलन्स में अलग-अलग रकम दिख रही थी हमें मिली जानकारी के अनुसार उन खातों पर उक्त रकम का ट्रांसेक्शन नहीं हुआ है कंपनी ने कहा है कि स्पाइस मनी सिर्फ कस्टमर फेसिंग बैंकिंग सेवा मुहया कराती है इस ताजा मामले में स्पाइस मनी बैंक की तरफ से महाया कराई गई जानकारियों के आधार पर सर्फ अकाउंट बैलन्स मिनी स्टेटमेंट जारी करने के लिए जिम्मेदार है गौर तलब हो की 15 सितंबर को कटिहार के दो बच्चों के बैंक खातों में करोडों की रकम बैलन्स के रूप में दिखी थी उनमें से एक बच्चे के बैंक खाते में सुभा आठ बजे से शाम छे बजे के बीच अलग अलग रखम दिखी थी और अगले दिन बैलेंस शूने हो गया था ये रखम इस पाइस मनी के कस्टमर सर्विस पॉइंट सी एस पी से निकाले गए स्ट्रीट में दिखी थी सी एस पी ग्रामेर इलाकों में मिनी बैंक का काम करती है सौनुसूद हाल ही में इस कंपनी के ब्रैंड अमबेसडर बनाए गए है दिल्चस्प बात ये भी है कि जिस दिन दौनों बच्चों के खातों में नौसो करोड से जादा रुपे दिखे थे उसी दिन सौनुसूद की संपत्यों पर आईटी के चापे भी पढ़ रही थे जानकारों ने करोडों के ट्रांजेक्शन को तकनी की खराबी मानने से इंकार किया है और कहा है कि इसकी फॉरं सिक जाच होनी चाहिए कंपनी ने अपनी प्रेस रिलीज में इस घटना का सौनोसूद से किसी तरह का संबन होने से भी इंकार किया है प्रेस रिलीज में लिखा है ये एक पिर्थक घटना है और सौनोसूत का इससे कोई वास्ता नहीं है ये घटना अकाउंट स्टेटमेंट की प्रिंटिंग करने वाले सौफ्ट्वेर की गडबड़ी से सम्मंदित है और इसे सौनोसूत से जोड़ना हास से अस्पद है यहां ये भी बता दें कि पिछले हफते भारतिय रिजर्व बैंक ने इसपाइस मनी पर बैंकिंग दिशा निर्देशों की अंदेखी करने के चलते दो दशनलव चार चार लाख रुपे का जुर्माना लगाया था वही सौनोसूत की संपत्यों पर आईटी के सर्च ऑपरेशन को लेकर केंद सरकार ने 18 सितंबर को प्रेस रिलीज जारी की इंकम टेक्स डिपार्टमेंट का कहना है कि सौनोसूत ने 21 जोलाई 2020 को चैरिटी फाउंडेशन बनाया था और कुल 18 दशनलव 9.4 करोड रुपया चंदा वसूला था इसमें से केवल 1.9 करोड रुपय ही खर्च किये गए जबकि 17 करोड रुपय फाउंडेशन के अकाउंट में पड़े हुए हैं प्रेस रिलीज में ये भी बताया गया है कि सौनोसूत की चैरिटी ने FCRA नियमों को ताख पर रख कर 2.1 करोड रुपय विदेश से चंदे के रूप में जटाए हैं